हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। राजस्थान जीके के टेस्ट सीरीज करते हैं। आज का टेस्ट नंबर है हमारा एक सौ अड़सठ नंबर। इसके पहले की टेस्ट अगर नहीं देखें तो देख लेना, और सबकी पीडीएफ है वो टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं, Prahlad Saran सर के नाम से है। और इस तरह की रोजाना अगर क्लास लेनी है तो आप इस बटन पे ओके करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले जितने भी वीडियोज़ रहेंगे उनकी जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो टॉप चालीस क्वेश्चन यहाँ पर हम कवर करने वाले हैं। तो आज का टारगेट रखते हैं तीस प्लस का, और जो भी आपका स्कोर बनता है कमेंट करके बता देना कि कितने क्वेश्चन हैं वो आप लोगों ने सही किए हैं, राइट। तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए। आप लोगों से बड़ी शिकायत रहती है कि आप लाइक नहीं करते हैं, वीडियो को शेयर नहीं करते हैं, जब इतनी सारी टेस्ट सीरीज हम मोटिवेशन मिलता है नॉर्मली। तो चलिए पहला क्वेश्चन हमारा है कि राजस्थान का दूसरा सबसे बड़ा शहर कौन सा है? सबसे बड़ा शहर जयपुर में आ जाता है, जयपुर। दूसरा सबसे बड़ा शहर वो जोधपुर आ गया जी। चलिए राइट आंसर आपका क्या हो गया? सी है आपका सही आंसर हो जाएगा। दूसरा सबसे बड़ा शहर कौन सा है? जोधपुर है। क्वेश्चन नंबर आपका तीन कि तोरावाटी की पहाड़ियाँ हैं वो किस क्षेत्र में है? तोरावाटी की पहाड़ियाँ है वह शेखावाटी क्षेत्र में आ जाती है। कांतली नदी का भूभाग जो आता है शेखावाटी क्षेत्र में, एक नंबर है वो आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर तीन है कि नौलखा बावड़ी जो कि पंद्रह सौ छियासी में निर्माण करवाया गया था, ये डूंगरपुर जिले में है। तो डूंगरपुर जिले की नौलखा बावड़ी का निर्माण किसने करवाया था ये बताना है। तो रानी प्रेमल देवी जो है उन्होंने निर्माण करवाया था, ये एक नंबर इसका सही आंसर है, राइट। तो साथ साथ में आप आंसर देते जाओ कमेंट में कि कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो आपको भी आइडिया रहेगा कि कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं। एक नंबर आपका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर आपका चार कि राजस्थान के दक्षिण दिशा से प्रवेश करने वाली नदी बतानी है कि कौन सा जोड़ा सही है जो राजस्थान के दक्षिण से प्रवेश करती है। तो माही नदी और चंबल नदी दोनों ही है वो मध्य प्रदेश से आती है, ठीक है। ये राजस्थान के दक्षिण से आती है, जानापाव की पहाड़ियों से निकलती है चंबल नदी, और माही नदी जो बांसवाड़ा में प्रवेश करती है सबसे पहले। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर पाँच है कि छापी बांध जो है वो कौन सी जिले में बना हुआ है? छापी बांध जो है वो राजस्थान के कौन सी जिले में है? ये बना हुआ है झालावाड़ जिले में। राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका छः कि महात्मा गांधी पुस्तकालय योजना राजस्थान के किस बजट में इसकी घोषणा की गई थी? महात्मा गांधी पुस्तकालय योजना की शुरुआत कब हुई थी? ये हुई थी दो हज़ार तेरह चौदह में। कब हुई थी? दो हज़ार तेरह चौदह में महात्मा गांधी पुस्तकालय योजना। सी आपका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर आपका सात है कि रिसर्च गेट राजस्थान पार्टनरशिप समिट 2015 के अनुसार निम्न में से किस क्षेत्र को निवेश वृद्धि के लिए शामिल नहीं किया गया था? कृषि और खाद्य प्रसंस्करण किया गया था शामिल, ऑटो इंजीनियरिंग भी था, स्वास्थ्य देखभाल भी था, सीमेंट उद्योग शामिल नहीं था। कौन सा नहीं था? सीमेंट उद्योग नहीं शामिल था। राइट आंसर आपका डी हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर आठ कि राजस्थान के कितने जिला उद्योग केंद्र कार्यरत है? कितने जिला उद्योग केंद्र ये कार्य राजस्थान में छत्तीस हैं, छत्तीस जिला उद्योग केंद्र है वो कार्यरत है। एक नंबर आपका राइट आंसर। नौ नंबर कि भारत में सीमेंट कारखाना की सर्वाधिक संख्या कहाँ पर है? सीमेंट के सर्वाधिक कारखाने हैं वो कहाँ पर है भारत में? और सबसे ज़्यादा है आंध्र प्रदेश, <clears throat> सॉरी आंध्र प्रदेश में। राजस्थान की बात करते हैं तो राजस्थान में आ जाता है चित्तौड़गढ़। राजस्थान में सीमेंट के सर्वाधिक कारखाने की बात करते हैं तो कहाँ पर आ जाता है? चित्तौड़गढ़ आ जाता है। राइट आंसर आपका हो जाएगा इसमें बी इसका सही आंसर। क्वेश्चन नंबर आपका दस है कि राजस्थान में राष्ट्रपति शासन कितनी बार लगाया गया है? राजस्थान में अब तक राष्ट्रपति शासन है वो कितनी बार लागू हो गया है? चार बार हो गया है। राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि राजस्थान की कौन सी विधानसभा क्षेत्र से एक से अधिक जिलों में फैला हुआ है? ठीक है, दो हज़ार तेरह की विधानसभा चुनाव के अकॉर्डिंग बता दीजिए, अभी भी है। कौन सा विधानसभा क्षेत्र है जो एक से अधिक जिलों में फैला हुआ है? ठीक है, तो राइट आंसर इनमें से कौन सा हो जाएगा? नाथद्वारा। नाथद्वारा राइट आंसर आपका एक नंबर हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर आपका बारह, राजस्थान में पहली विधानसभा की टाइमिंग बतानी है कि पहली विधानसभा का टाइम क्या रहा था। तो पहली विधानसभा का टाइम था उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सत्तावन। तेरह नंबर कि नॉर्वे सरकार के सहयोग से राजस्थान सरकार ने जीवन धारा बैंक है निम्न की उपलब्धता के लिए स्थापित किया था, किसके लिए? एक तो ये कि जीवन धारा बैंक जो है वो किसके सहयोग से? नॉर्वे सरकार के सहयोग से, और ये किया गया था शिशु के लिए माँ के दूध हेतु इसकी शुरुआत हुई थी। डी आपका राइट आंसर। चौदह नंबर आपका है कि नया सवेरा क्या है? नया सवेरा क्या है? ये डोडा पोस्ट से पूर्ण नशा मुक्त एक कार्यक्रम है। डोडा पोस्ट से पूर्ण नशा मुक्ति एक कार्यक्रम का नाम है। एक नंबर है वो आ जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका पंद्रह, पंद्रह है कि निम्नलिखित में से असंबद्ध उत्पाद को बताना है। तो इसमें तिली, मूंगफली, सरसों, एक जैसे सरसों हो जाएगा अलग, डी है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा, सरसों अलग हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह है कि संस्कृत कवि यानी राजशेखर जो है वो किसके दरबारी कवि थे? महेंद्रपाल प्रथम के, मिहिर भोज वत्सराज नागभट द्वितीय के। तो ये किसके दरबारी कवि थे? महेंद्रपाल फर्स्ट के थे, महेंद्रपाल के थे। एक number right answer. Question number सत्रह कि निम्न में से किसने उन्नीस सौ पचास इक्यावन में कालीबंगा की पहचान की थी? कालीबंगा की पहचान की थी अमलानंद घोष ने, ए घोष ने, हनुमानगढ़ जिले में है, घग्गर नदी के किनारे। बी आपका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर आपका अठारह है कि कवि चंद्रवरदाई ने राजपूत राजवंशों की सूची दी थी कितनी शाखाओं में? तो चंद्रवरदाई के अकॉर्डिंग छत्तीस शाखाएं थी। एक नंबर आपका राइट आंसर।
उन्नीस नंबर कि निम्नलिखित में से किस राजपूत शासक ने विजय कटकातु की उपाधि धारण की थी? विजय कटकातु ये उपाधि धारण की थी महाराणा जो राजसिंह थे मेवाड़ के, उनके द्वारा। राइट आंसर आपका एक नंबर। क्वेश्चन नंबर बीस कि इतिहास इतिहासकार डॉक्टर गौरीशंकर हरीश हीराचंद ओझा जी हैं, जिन्होंने किस राजा को कान का कच्चा कहा था? कान का कच्चा कहा था अजीत सिंह के बारे में। एक तो ये कि किस शासक को कहा था, दूसरा किसके द्वारा कहा गया था? गौरी शंकर हीराचंद ओझा जो है उन्होंने कहा था। सी आपका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है कि निम्नलिखित में से किस शासक के राज्यकाल के दौरान दिल्ली शिवालिक स्तंभ अभिलेख उत्कीर्ण करवाया गया था? दिल्ली शिवालिक स्तंभ अभिलेख है ये विग्रहराज चतुर्थ के टाइम पर इन्होंने ही शासन किया था दिल्ली पर। तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस, राजस्थान का पहला चौहान राज्य कौन सा था? राजस्थान का प्रथम चौहान राज्य, राजस्थान का प्रथम चौहान राज्य कौन सा था? तो इनमें से अजमेर हो जाएगा। राइट आंसर आपका एक नंबर। क्वेश्चन नंबर आपका तेईस कि पंद्रह सौ पिचासी छियासी ईस्वी में केवल जिस राजपूत शासक को पाँच हजार की मनसबदारी प्राप्त थी वो कौन थे? तो पिचासी छियासी में ये सिर्फ मानसिंह को प्राप्त थी, मानसिंह को सी हो जाएगा राइट आंसर। चौबीस नंबर, अठसटा क्या है? अठसटा किसको कहा जाता है? ये जयपुर राज्य का भूमि संबंधी रिकॉर्ड था, उसको कहते हैं। राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। पच्चीस नंबर, राजस्थान में त्याग प्रथा का संबंध है वो किस वर्ग के समाज से संबंधित है? त्याग प्रथा ये क्षेत्रीय समाज में, राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका छब्बीस कि विद्यार्थी यूथ लीग उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी की स्थापना दिल्ली में की गई थी, किसके द्वारा? विद्यार्थी यूथ लीग ये की थी टीकाराम पालीवाल जी जो हैं इनके द्वारा की गई थी। एक number right answer. Question number सत्ताईस, किस प्रांतीय प्रजामंडल ने उन्नीस सौ छत्तीस में कृष्णा दिवस मनाया था? कृष्णा दिवस मनाया गया था मारवाड़ रियासत में, यानी जोधपुर में मनाया गया था। कब मनाया गया था? उन्नीस सौ छत्तीस में। राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस कि राजस्थान कृषि प्रतिस्पर्धात्मक योजना वर्ष दो हज़ार बारह तेरह में शुरू की गई थी, इस योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? ठीक है, इसका मुख्य था सिंचित जल के कुशल उपयोग पर ध्यान देना। राइट आंसर आपका हो जाएगा बी है वो एक नंबर जो है वो इसका सही आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर उनतीस कि ए टी एम सी अधिनियम राजस्थान के किस उद्देश्य से लागू किया गया था? ये लागू किया गया था ताकि कृषि उत्पाद का विपणन है उसमें सुविधा दी जा सके। सी हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका तीस, तीस है कि राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र सेवा की स्थापना कब हुई थी? राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र सेवा की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तिरानवे में। एक नंबर है वो हो जाएगा आपका राइट आंसर। वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर देना, अब तक नहीं किया है तो। चलिए अगले क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि मालवगण सिक्के जो है वो कहाँ पर मिले थे? मालवगण सिक्के मिले थे नलिया नालीसर में। राइट आंसर आपका एक नंबर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका बत्तीस कि नैणसी की ख्यात में गुहिलों की कितनी शाखाओं का वर्णन है? ये गुहिल शाखाओं की बात कर रहे हैं तो कंफ्यूज मत हो जाना, चौबीस है। राइट आंसर आपका एक नंबर। तैंतीस नंबर कि निम्नलिखित में से राजपूताना के किस क्षेत्र पर वरीक वंश ने शासन किया था? वरीक वंश ने शासन किया था बयाना भरतपुर में, बयाना में। राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस कि मध्यकालीन राजस्थान के राज्यों में शासन के बाद सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी कौन आता था? ठीक है, और उसके बाद में सबसे महत्वपूर्ण आता था प्रधान के रूप में सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी आता था, एक नंबर राइट आंसर। पैंतीस, गोपाल, उदय, हुक्मा और जीवन ये चित्रकला के किस शैली से संबंधित हैं? और ये आते हैं आमेर जयपुर की जो चित्रशैली थी उससे रिलेटेड है। राइट आंसर डी हो जाएगा। छत्तीस नंबर, मारवाड़ शैली में निर्मित रागमाला चित्रावली है कि किस शैली से संबंधित है? जी, रागमाला चित्रावली की जो है वो किस शैली से संबंधित है? छत्तीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये थे वीर जी से संबंधित, राइट आंसर आपका सी। सैंतीस, मुर्कियां जो है वो कहाँ पर पहनी जाती है? सिर के किस अंग में? मुर्कियां जो है वो कान में पहनते हैं, कान में पहनी जाती है, सी आपका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर आपका अड़तीस कि एक ऐसा किला जिसका दरवाजा कोई भी आक्रमणकारी नहीं खोल सका, हसन निजामी का यह कथन था, किस किले के बारे में था? यह था जालोर के किले के में। एक तो यह कि किस दुर्ग के बारे में कहा जाता है, दूसरा किसने कहा था? हसन निजामी ने कहा था, नाम याद रखना। राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। वीरों के स्मारक स्तंभ का स्थान है वो कहाँ पर है? वीरों के स्मारक स्तंभ कहाँ पर बने हुए हैं? और ये बने हैं भंचोड़ला में। राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चालीस कि अंग्रेजों ने सांबर झील के लिए नमक समझौता जो किया था वो कब किया था? ये किया था 1869 में किया था। एक नंबर आपका राइट आंसर। ठीक है, तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप शेयर कर सकते हैं तो शेयर ज़रूर कर दीजिए, लेकिन लाइक ज़रूर कर देना है। पीडीएफ अगर आपको इसकी लेनी है तो आपको लेनी पड़ेगी टेलीग्राम चैनल से, और इंस्टाग्राम का भी लिंक मैंने नीचे दे दिया है, तो अगर आपको कुछ पूछना हो या फिर आप ज्वाइन कर सकते हैं वहाँ पर, मुझे इंस्टाग्राम पे भी ऐड कर सकते हैं अगर आप यूज़ करते हैं इंस्टाग्राम, तो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। और बाकी का अगर कोई शिकायत होती है या फिर कोई पूछना हो तो कमेंट कर दीजिए। मिलते हैं एक और वीडियो में। अब तक हमारे एक सौ अड़सठ टेस्ट हो गए हैं, तो आप सारे एक साथ देख सकते हैं प्ले लिस्ट में जाके, या पुराने वीडियो को, और सबकी पीडीएफ भी आप ले सकते हैं। तो इतनी सारी पीडीएफ है, आप लेके रिवीजन बार बार ज़रूर कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल से ले लेना सारी की सारी पीडीएफ, और लाइक ज़रूर करना है। तो मिलते हैं एक और वीडियो में। Thank you.